हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है कॉम्प्लेक्स टिश्यू में Phloem. Phloem पढ़ने जाएंगे आज हम लोग। और Phloem जैसा कि आपको पता है वस्कुलर बंडल बनाता है वस्कुलर प्लांट्स में। तो जाइलम और Phloem और बीच में होता है कैम्बियम, ये तीनों मिलके वस्कुलर टिश्यू बनाते हैं, वस्कुलर बंडल के रूप में पाए जाते हैं। तो Phloem जो है उसमें उसका जो रोल है पौधे में वो है डाउनवर्ड कंडक्शन, मतलब ऊपर से नीचे की तरफ ट्रांसपोर्टेशन करना भोजन का, भोज्य पदार्थ जो भी पौधा बना रहा है, पत्तियां बनाती हैं, तो Phloem का काम डाउनवर्ड कंडक्शन है, ऊपर से नीचे। अब Phloem क्योंकि कॉम्प्लेक्स टिश्यू है और कॉम्प्लेक्स टिश्यू की विशेषता यही है कि वो एक से अधिक कोशिकाएं विभिन्न प्रकार की उनसे मिलकर बनता है एक पर्टिकुलर कार्य को पूरा करने के लिए। तो देखते हैं Phloem में कौन-कौन सी कोशिकाएं हैं। Phloem पांच प्रकार के तत्वों से या एलिमेंट्स से मिलकर बनता है, जिसमें है सीव एलिमेंट्स, दूसरा है कंपेनियन सेल्स, तीसरा है Phloem फाइबर, चौथा है Phloem पैरेन्काइमा और पांचवा जो रिसेंटली ढूंढा गया है Phloem का एक भाग वो है ट्रांसफ़र सेल्स, जो भोजन को ट्रांसफ़र करने में मदद करती हैं। तो एलिमेंट्स पे हम बाद में आएंगे, पहले देखते हैं Phloem के बारे में। Phloem जो है उसको दो में, दो बार मतलब दो तरीके से आपके बुक में लिखा हुआ मिलेगा। जब एनाटॉमी की बुक उठाओगे, कहीं लिखा होगा प्राइमरी Phloem, कहीं पे लिखा होगा सेकेंडरी Phloem. तो Phloem दो प्रकार का होता है। प्राइमरी Phloem मतलब जो पहले से मौजूद है, जिसकी उत्पत्ति प्रोकैम्बियम से होती है। अगर वो पतला सा छोटा सा नन्ना सा पौधा है वस्कुलर प्लांट, तो उसमें जो पहला Phloem है उसको बोलते हैं प्राइमरी Phloem. और इसकी उत्पत्ति किसने की? प्रोकैम्बियम ने। तो प्राइमरी Phloem में हमको शुरू में दो चीज़ें एकदम स्पष्ट नज़र आएंगी, एक होता है प्रोटोफ्लोएम और दूसरा है मेटाफ्लोएम। तो प्रोटोफ्लोएम और मेटाफ्लोएम नाम क्यों दिया गया है? वो जो सीव एलिमेंट्स होते हैं उनकी कैविटी के साइज के आधार पर अगर छोटी-छोटी कैविटीज़ दिखती हैं तो हम उसको लेबल कर सकते हैं डायग्राम में प्रोटोफ्लोएम, और अगर वाइडर मतलब चौड़ी-चौड़ी कैविटीज़ सीव एलिमेंट्स की नज़र आती हैं सेक्शन में तो हम उसको लेबल करेंगे मेटाफ्लोएम। तो प्राइमरी Phloem में दो प्रकार हमको यहाँ पर क्लियर हो गए। अब हम बात करते हैं सेकेंडरी Phloem की। सेकेंडरी Phloem हमेशा बनता है सेकेंडरी ग्रोथ हो जाने के बाद, और सेकेंडरी ग्रोथ जो करता है वो है वस्कुलर कैम्बियम। और वस्कुलर कैम्बियम की उत्पत्ति कौन, मतलब सेकेंडरी Phloem की उत्पत्ति कौन करता है? वस्कुलर कैम्बियम। तो सेकेंडरी ग्रोथ के बाद जो बना तो उसको हम नाम देंगे सेकेंडरी Phloem. तो अब दोनों में डिफरेंस समझ में आ गया। अब हम आते हैं वन बाय वन जो Phloem के तत्व हैं उनको डिटेल में पढ़ेंगे। सबसे पहले सीव एलिमेंट्स। सीव एलिमेंट्स जो होते हैं वो आ, उनको दो में बांटा जा सकता है। सीव सेल्स जिसको हिंदी में बोलते हैं चालनी कोशिकाएं, और सीव ट्यूब्स जिसको कहते हैं चालनी नलिका। तो ये चालनी तत्व दो प्रकार के हो गए। दोनों में क्या डिफरेंस है? दोनों में डिफरेंस ये है कि हर पौधे में हर कुछ नहीं होता। तो जो सीव सेल्स की उपस्थिति देखी गई वो लोअर वस्कुलर प्लांट्स में देखी गई। लोअर वस्कुलर प्लांट्स वो प्लांट्स होते हैं जिनको हम क्रिप्टोगैम्स कहते हैं। तो क्रिप्टोगैम्स में तो ये होता नहीं है। तो टेरिडोफाइट्स जो होते हैं जिसमें फूल नहीं लगते, टेरिडोफाइटा और जिम्नोस्पर्म में सीव सेल्स पाई जाती हैं, जबकि सीव ट्यूब्स जो हैं वो हायर प्लांट्स का कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, गुण है, और वो होते हैं फूल वाले पौधे जिनको हम बोलते हैं एंजियोस्पर्म्स। तो सीव एलिमेंट्स का वर्गीकरण समझ में आ गया। अब आ, मैंने एक डायग्राम बनाया है Phloem को प्रदर्शित करने के लिए। तो जो Phloem है उसको दिखाने के लिए यहाँ पर देखिए आपको Phloem फाइबर डायग्राम में नज़र आ रहा है, जिसमें बहुत सेक्शन में बहुत मोटी भित्ति है और उसके अंदर आपको थिक थिक वॉल दिख रही है। तो वो फाइबर है जो कि डेड है, अंदर प्रोटोप्लाज्म नहीं भरा है, डेड है। उसके बाद आपको दिख रही है कंपेनियन सेल्स, जो साथी कोशिकाएं होती हैं, उसमें आपको क्लियर नज़र आ रहा है एक नाभिक और प्रोटोप्लाज्म। तो ये लिविंग सेल्स होती हैं, ये ज़रूरी आवश्यक प्रक्रियाओं को पूरा करती हैं। उसके बाद हमने अभी बताया कि सीव एलिमेंट में सीव ट्यूब पाया जाता है। तो ये डायग्राम एक दिखा रहा है सीव ट्यूब, और सीव ट्यूब में होती है सीव प्लेट। तो प्लेट में बहुत सारे आपको छिद्र नज़र आ रहे हैं जिनको हम बोलते हैं बॉटनी की भाषा, साइंस की भाषा में कनेक्टिंग स्ट्रैंड्स। ये स्ट्रैंड्स होते हैं, धागे होते हैं जो एक से दूसरे को जोड़ते हैं। तो इस प्रकार से सीव प्लेट, सीव ट्यूब, और फिर कुछ कोशिकाएं सिंपल आपको नज़र आ रही हैं जिसको हमने लिखा है Phloem पैरेन्काइमा।
तो ये सारे एक चित्र जो है वो एलिमेंट्स को प्रदर्शित कर रहा है समझने के लिए। इसके अलावा और भी आपके अलग-अलग डायग्राम्स बुक में दिए हुए हैं, एक-एक का डिटेल, तो आप अपनी सुविधा के अनुसार अपने नोट्स प्रिपेयर करेंगे तब आप बना सकते हैं। अब जो ये कनेक्टिंग स्ट्रैंड्स हैं ये, अ, सराउंडेड रहते हैं कैलोज रिंग से। कैलोज एक पदार्थ होता है तो उसको जो कनेक्टिंग स्ट्रैंड और कैलोज रिंग उनके दोनों तरफ पाई जाती है, वो एक डायग्राम में मैंने यहाँ पर प्रदर्शित किया, उसको शो करने की कोशिश की है ताकि आपको ये चीज़ें क्लियर हो जाएं। तो ये हो गया सीव एलिमेंट्स के बारे में। सीव एलिमेंट्स का जो फंक्शन या कार्य है वो मुख्य रूप से है conduction of food in longitudinal direction, है ना। तो फु-, अ, भोजन का संवहन करना मुख्य काम है सीव एलिमेंट्स का। अब हम आते हैं कंपेनियन सेल्स, जो दूसरा तत्व है। Companion cells, uh, strongly attach to the sieve tube. जहाँ पर सीव ट्यूब होगी उसके पास आप आवश्यक रूप से कंपेनियन सेल्स की उपस्थिति देख सकते हैं। चित्र में भी समझ में आ रहा है। ये न्यूक्लिएटेड होती हैं, मतलब इसमें एक नाभिक होता है और इनका साइटोप्लाज्म ग्रैन्युलर होता है, दानेदार होता है और इसमें छोटे-छोटे वैक्यूल या रिक्तिका भी पाई जाती हैं। तो कंपेनियन सेल की एक तो पोजीशन, स्थिति क्लियर हो रही है और दूसरा वो होती कैसी है, उनका स्ट्रक्चर इस प-, इन, अ, टर्म्स से हमको क्लियर हो रहा है। Sieve elements and companion cell develop from same meristematic cell, मतलब जिस कोशिका से सीव एलिमेंट बनती हैं वही सेम सेल कंपेनियन सेल को भी बनाती है। तो ऑन्टोजेनी इनकी एक ही है, इनकी उत्पत्ति एक ही कोशिका से हो रही है, इसीलिए इसको साथी कोशिका नाम दिया गया है। तो ये हमेशा चित्र बनाते समय आपको क्या ध्यान रखना है कि सीव ट्यूब जहाँ पर है वहीं पर कंपेनियन सेल होनी चाहिए, क्योंकि इनकी जो मदर है वो सेम है, मातृ कोशिका जो है वो सेम है। अब कंपेनियन सेल का फंक्शन क्या है? तो फंक्शन है कंडक्शन ऑफ फूड मटेरियल, क्योंकि Phloem अपने आप में रिस्पॉन्सिबल है कि पौधे ने जो भी भोजन जिस भी रूप में बनाया है उसको सभी अंगों में वितरण करना। तो मैं मेन रोल हो गया फूड मटेरियल का कंडक्शन। दूसरा है ये जो कंपेनियन सेल हैं ये सीव ट्यूब के साथ होती हैं, तो ये प्रेशर ग्रेडियंट को मेंटेन करती हैं। तो प्रेशर ग्रेडियंट हिंदी में बोलते हैं दाब प्रवणता। दाब प्रवणता को बनाए रखती है, क्योंकि जब भोजन, जब भी कोई चीज़ अंदर से जा रही है निकल के तो प्रेशर डेवलप होता है। तो दाब प्रवणता को, ताकि उसको कोई सीव ट्यूब को कोई डैमेज नहीं हो जाए, तो वो अपने ऊपर झेल लेती है प्रेशर को कंपेनियन सेल। अगर आसपास कोई रिजिड चीज़ होगी जो कड़क, जो दबेगी नहीं, जो नॉन लिविंग होगी, तो फिर जो प्रेशर है वो शेयर नहीं होगा। तो इसलिए कंपेनियन सेल प्रेशर ग्रेडियंट को मेंटेन बनाए रखने में सहायता प्रदान करती है। तो ये दो इंपॉर्टेंट रोल इसके हो गए कंपेनियन सेल के। अब हम आते हैं तीसरा एलिमेंट जो कि है Phloem फाइबर। फाइबर जैसे कि नाम है, हमको इंडिकेट करता है कि ये बेसिकली क्या है, स्क्लेरेनकाइमा। तो स्क्लेरेनकाइमा क्या है, डेड टिश्यू। अब ये स्क्लेरेनकाइमा की विशेषता है, मतलब Phloem फाइबर की दो तीन विशेषताएँ हैं जो आपको ध्यान रखनी है। क्या ध्यान रखना है कि फाइबर सेप्टेट भी होते हैं, एसेप्टेट भी होते हैं, मतलब पट्टयुक्त भी होते हैं और बिना सेप्टा वाले भी होते हैं। दूसरा पॉइंट, फाइबर लिविंग भी होता है और डेड भी होता है, मतलब जिंदा भी हो सकते हैं वो, उनके अंदर प्रोटोप्लाज्म हो सकता है, और डेड मतलब प्रोटोप्लाज्म ख़त्म हो जाता है ओल्ड होने पर। तो दोनों तरह के फाइबर देखे गए हैं। और तीसरा है कि ये जो फाइबर हैं ये प्राइमरी Phloem हो या सेकेंडरी Phloem हो, ये आवश्यक रूप से मिलेगा, क्योंकि ये प्राइमरी मतलब ये एलिमेंट है, बेसिक स्ट्रक्चर बना रहा है। तो प्राइमरी Phloem में भी पाया जाएगा फाइबर और सेकेंडरी Phloem में भी पाया जाएगा। अब ये जो फाइबर है, जैसे कि हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि इसका कमर्शियल इम्पोर्टेंस होता है, मतलब हम इंसान जो है ना वो आ, हर चीज़ का उपयोग करना सीख गए हैं। तो हम क्या करते हैं, इस फाइबर से क्लोथ्स बना सकते हैं, कॉर्ड या रस्सी बना सकते हैं, पेपर बना सकते हैं, बहुत सारे मतलब इसके उपयोग हैं Phloem फाइबर के, जिसको पहले मैंने बताया था बास्ट फाइबर भी इसका दूसरा नाम है। तो बास्ट फाइबर पर शॉर्ट नोट आता है, हमेशा ध्यान रखिए कि बास्ट फाइबर वो फाइबर होता है जो Phloem वाले रीजन से पौधे के प्राप्त होता है। अब फाइबर का फंक्शन क्या है यहाँ पर Phloem के केस में? फाइबर क्या करता है, प्लांट बॉडी को सपोर्ट देता है, तो मैकेनिकल शक्ति सहारा देता है पौधे को। और दूसरा है, कभी-कभी फाइबर स्टोरेज का भी काम करते हैं, तो जो पदार्थ होते हैं ना, अगर वो ज़्यादा हैं तो फाइबर अगर लिविंग है तो वो अपने अंदर उसको इकट्ठा भी करके रखता है। सब में नहीं होता। देखिए प्लांट्स कितने प्रकार के हैं, चार साढ़े चार लाख प्रकार के पौधे इस धरती पे पाए जाते हैं और सबका गुण अलग-अलग बनाया ईश्वर ने। तो कुछ पौधों में ये क्या करता है, स्टोरेज का काम करता है। अब हम आते हैं चौथा एलिमेंट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और वो है Phloem पैरेन्काइमा। पैरेन्काइमा हम पढ़ चुके हैं, लीविंग टिश्यू होता है, तो ये लीविंग पार्ट है और ये क्या करता है, ऑर्गेनिक फूड को स्टोर करने का काम करता है। देखो खाना पत्तियों ने बना दिया, अब ऐसा नहीं होता है कि जितना खाना बना वो सब यूज्ड हो जाए या काम आ जाए, तो फिर बच जाता है, तो उसको स्टोर करके रखते हैं पौधे। आ, तो स्टोरेज का काम करता है कौन, Phloem पैरेन्काइमा। और इसकी जो हॉरिजॉन्टल प्लेट की प्लेन की सेल्स होती हैं, मतलब आड़ी आड़ी जो सेल्स होती हैं पैरेन्काइमा की, उसको एक नाम दिया गया है, रे सेल्स कहलाती हैं, वो रे सेल्स कहते हैं पैरेन्काइमा का। ऐसे डिटेल में स्ट्रक्चर देखोगे ना तो कहीं पर आपको रे सेल लेबल किया हुआ दिख जाएगा, तो कंफ्यूजन नहीं करना है कि ये क्या क्या आ गया, ये कुछ नहीं है। हॉरिजॉन्टल प्लेन की कोशिकाओं को रे सेल्स कहा कह दिया गया है। अब आ, कौन सा ऑर्गेनिक फूड होता है जिसको पैरेन्काइमा स्टोर कर लेता है? तो कॉमन तो ज़्यादातर पौधे तो क्या बनाते हैं, स्टार्च बनाते हैं, कुछ फैट बनाते हैं, कुछ प्रोटीन बनाते हैं, कुछ म्यूसिलेज, कुछ टैनिन, कुछ लिग्निन, कुछ म्यूसिलेज, कुछ गोंद बनाते हैं। तो जो भी पदार्थ पौधा बना रहा है उसका स्टोरेज पैरेन्काइमा करके रखेगा फॉर फ्यूचर, या ज़रूरत पड़ने पर वो फिर ट्रांसफ़र हो जाता है दूसरी कोशिकाओं में। अब हम आते हैं ट्रांसफ़र कैसे हो जाता है, तो एक रिसेंटली नया एलिमेंट ढूंढ लिया और उसको कह दिया, नाम दे दिया ट्रांसफ़र सेल। तो ट्रांसफ़र सेल जो है वो क्या करते हैं, जहाँ आवश्यकता होती है वहाँ भोजन को ट्रांसफ़र करने में मदद करती हैं। तो बीच-बीच में Phloem के स्ट्रक्चर में कुछ सेल्स होती हैं जो कि बेसिकली पैरेन्काइमा की बनी होती हैं। तो पैरेन्काइमा ट्रांसफ़र सेल जब ट्रांसफ़र करता है तो वो ट्रांसफ़र सेल कहलाने लगता है। तो कंडक्शन ऑफ फूड इसका मेन रोल हो गया। अब हम आते हैं कि जो Phloem है उसको, उसमें जो एलिमेंट्स हैं, क्या वो हर पौधे में ये पांचों एलिमेंट्स मिलेंगे क्या? तो ऐसा नहीं होगा, तो अलग-अलग एलिमेंट होते हैं। तो अब Phloem की सेल टाइप्स किस ग्रुप ऑफ प्लांट में कैसी होती है, तो हम लोगों ने लोअर प्लांट पढ़ा था फर्स्ट ईयर में, टेरिडोफाइटा। तो टेरिडोफाइट्स की बात करें तो उसमें Phloem के केस में दो चीज़ें मिलेंगी, sieve cells and phloem parenchyma, बस पाँचों चीज़ें नहीं मिल रही हैं आपको, ध्यान रखिए। फिर क्या मिल रहा है? केवल दो चीज़ें मिल रही हैं। जिम्नोस्पर्म की बात करें, जो कि नग्न बीजी कहलाते हैं हिंदी में, जिसमें साइकस, पाइनस, एफिड्रा आपने फर्स्ट ईयर में पढ़ लिया, तो उसमें होती है सीव सेल्स, Phloem parenchyma और Phloem फाइबर। क्योंकि ये एक स्टेप ऊपर चले गए हम, जिम्नोस्पर्म हार्ड प्लांट होते हैं, जिम्नोस्पर्म बहुवर्षीय पौधे होते हैं, एवरग्रीन होते हैं, तो इसमें पौधे को सपोर्ट कौन दे रहा है? तो फाइबर आ गए यहाँ पर, तो तीसरा ये तीन एलिमेंट्स मिलेंगे। और जब हम अपने हाँ, हायर प्लांट्स की बात करें, जो हमारे कोर्स में इस साल डाला एंजियोस्पर्म्स की, तो उसमें हमें मिलेगा sieve cells, sieve tubes, phloem parenchyma, phloem fibre, companion cells and sometimes sclereids भी पाए जाते हैं। स्क्लेरिट्स मैंने पहले आपको बता दिया है, स्क्लेरेनकाइमा का एक प्रकार है जिसको बोलते हैं स्टोन सेल्स। तो इस प्रकार से Phloem पर कंप्लीट क्वेश्चन आता है। कभी-कभी Phloem पे आ जाता है, कभी-कभी फुल क्वेश्चन आता है। कॉम्प्लेक्स टिश्यू पर एक नोट लिखिए, तो आपको जाइलम और Phloem को बराबर से, वो देते हुए, इम्पोर्टेंस देते हुए आपको ये दोनों को लिखना है। तो अच्छे से नोट, नोट्स प्रिपेयर करें और अच्छी तैयारी करें। Thank you.